असलाम अलेकुम मेरा नाम मुहम्मद अली है और आप देख रहे हैं get your manufacturing success with मौहम्मद अली एक्स के टुटोरिल के साथ हाज है और आज हमारा topic जो है वो basically draft के ऊपर है और आज हम देखेंगे के annex में हम किस तरीके से solid body ये solid geometry के उपर draft लगा सकता है ठीक है तो draft draft के ये option है और एक draft body है इस lecture में हम सिर्फ graph को discuss करेंगे next video में इंशालब मैं draft body के उपर lecture से record करते हैं तो हमारा types जो आ रही है face as tangent to face parting है जा रहा है तो सबसे पहले हम face को देखते है face में हमने क्या करना है face select करना है specify vector vector define करना है उसके बाद stationary face define करना है यानि जो के stationary condition के नजर है fix रहे और दूसरा face जो है वो हमने उसके perpendicular रही था वो select कर दिया तो आप देखिए यहां से अब आप draft की value define कर सकते हैं इस face में मैं multiple selection भी कर सकता हूँ और हम यह draft रहा सकते हैं ठीक है और positive direction में है तो यह solid geometry बता रहा है और अगर यह material value direction बागेगा तो remove material करेंगा बड़ी असां सी selection है असा method है vector define करना है stationary face define करना है जो कि basically fix face का क्राम करेगा hinge face का क्राम करेगा और उसके बाद जो है सकते हैं और add new set करके भी आप मज़ीद faces define कर सकते हैं ठीक है यह तो यह जनाब हमारे पास एक method second जनाब हम command को में delete कर देता हूँ और जनाब ग्राफ की समय में हम आजाते हैं edge की option पर edge की option में भी हमनी क्या करना है vector define करना है अच्छा जब भी वेक्टर की बात आएगी तो मैं अपनी वीडियो में previous वीडियो में बता चुका हूँ कि आपके पास यहां पर जो inferred vector है जिसे यह जो आपके पास पर coordinate बना हूँ है इसकी तीन direction और तीन इसकी opposite direction है जो आप use कर सकते हैं इसके इलावा आप two point method से जो है वो भी define कर सकते है direction और curve axis भी define कर सकते हैं curve vector भी define कर सकते हैं curve vector और face plan normal और बाग की यह तमाम option भी use कर सकते हैं ठीक है तो मैं to gain videos में command को apply करने का process बता रहता हूँ तो simply selection करता हूँ ताके समझना असान हो जाए ठीक है इसके बाद हमने edge select किया let's suppose इसी edge को select करते हैं अब इस edge में जो है वो यह वाला phase auto select हो गया ठीक है अच्छा अगर direction हम change कर देगे तो यहां से direction change करने पर यह selection हो लिए अच्छा इसी तरीके से अगर इसको हम reload करता है और edge बें जाके मैं direction यह ले देता हूँ ठीक है और edge let's suppose यह ही select करता हूँ अच्छा sorry दो पॉसिबिलिटीज आ लिए सब्सक्राइब करना है अच्छा अगर मैं यह वैक्टर की direction select करता हूँ और specify this vector select as ठीक है तो vector की direction change करने पर आपके path जो है वो phase भी different select होगा ठीक है यह अपने चीज का जो है वो कहाल लगना है इसी तरीके से अगर vector की यह वरी direction है मैं यूज कर रहा हूँ ले देना पोजर्ट यहाँ पर और जो है वो मैं यह select करता हूँ तो अब टॉफ साय का इसी तरीके से अगर मैं इस vector को यहां यूज करता हूँ जाट एक्सी डारेक्शन में तो एंगिल जो लगेगा वो अपोजर्ट डारेक्शन में लग रहा है कि दिके डारेक्शन सब्सक्राइब करने पर मेरे पास डिफ्रेंट इस पर टॉफ्ट चीज़ पर ठीक है ओके इस डिलीट कर जाते हैं अगें ड्राफ पर आते हैं कि अग्शन देखते हैं जना आप टैंजन टो फेस अच्छा इसके लिए मुझे रेडियस लगाना पड़े गाता है सही आपको इसका सब्सक्राइब करें यह मेरा यहाँ पर रेडियस हो रहा है अब ड्राफ में जाके हैं हमनी क्या करना है इसमें जो सिलेक्षन है वह आप यहां से टैंजेंट फेसेज अब अब अहों हमें फेस सिंगल नहीं इस यहां पर तीं पर आ रहे हैं यह तो यह इसको दुबारा से रिसलिक्ट करता हूं बहुत यहां जाके हैं तीच फेस सेलेक्ट किया मैंने यह सिंगल फेस सारी दुबारा से मैं यहां से सिंगल फेस कर देता हूं और यह फेस है अब इसकी ऑपॉजिल डारेक्षिन नहीं होंगी वेक्टर में यह बेसिकली आप यहां पर देखें जो एक्टर वेक्टर में इसमें सॉरी इसमें आपने मुल्टीपल ही सेलेक्शन है टैंजिंग फेसे भी रहना देना तो यह बेसिकली क्या होगा है डिपरेंट अपाउंट वेक्टर यह वाली डायरेक्शन आपकी आ रही है और जो भी डाफ्ट लगेगा वो आटोमेटिकली इस रेडियस के साथ टैंजिंग बन जाओ ठीक है यानि कि यह पॉसलिटी का बुसकती है कि बाद और फास पिछेस मे नेगेटिव डायरेक्शन में नहीं जाएगा जहां पर रिबॉव उफ मेंडियल तो यह प्रोटूजर नहीं बनाएगा इसमें फायदे कि अगर यहाली सिच्वेशन नहीं होती तो हमें पहले इस प्रोफाइल को चीफ करने के लिए पहले हमें ड्राफ्ट लगाना पड़ इसके बात जो हमारे पास आप्शन रहे गया है वह रहे गया है पार्टिंग एच का मैं आपको यहां पर बता रहता हूं इसके लिए हमें फ्रोड़स है यहां पर एक ग्रोमेट्री बनाने पड़ेगी है आपको यहां रहे तो लिए अब भाइव और तब दोड़ी कैं सब्सक्राव और सरफ सब जहाने के लिए आपको इसको मैं है कर देता से इसको ठीक है अच्छा लाँ जी हमारा ग्राफ का अप्षिय है पार्टिंग एज के उपा है तो वेक्टर की डिरेक्शन ये सलेक्ट हो गई है जनाब प्लेन में ये सलेक्ट कर रहा हूं और एज जो है आप यहां से अज़िए इस तरी के से इस एज को यूज करते भी जो है वो हम ड्राफ्ट लगा सकते है इस तरह की अन्विए प्रोफाइल के उपार अगर इस्ट्रेट प्रोफाइल है दुवारा से मैं इसको रीट लाँता हूं अग्षिय को फीट लगाँता हूं आप अग्श्य अग् है अग्या है यह टाइट अग्षक तक रीटो अन्य अग्ष्य थिक्ट रेक्टर अब लेंग जो है वह वह साल के तोर पर अगर में यह रखते हैं अपने है और अच हम सेलेक्ट करता है अच्छ शुट ठीक है यह फेज़ आ रहा है और इसी तरीके से अगर मैं प्लेंट जैंस कर गए यह प्लेंट कर जाता हूं और यहां से इसको जी लोड कर जाता है डायरेक्शन में चेंज कर जाता हूं कि यहां से वेक्टर्फी सेलेक्शन प्लस जाती है और यह अब से कर लेता हूं ऑर यहƯहां पर और मैं connected curve ले देता हूं इसको भी देता है और इसको भी ले देता है ठीक है तो आप देखेंगे अब draft जो है वो basically इस face के उपर apply हो रहा है ठीक है यहनी vector और plane change करने पर आपको पहले face के उपर apply हो रहा था अब यह इस face यह वाला जो straight और angle में जो हमने extrude किया कि एक profile यहां पर आप इसको angle में draft लगा सकते हैं ठीक है और सहां है एक ही practice कीजिए उसके बाहुद आप इसको अपर्ट मॉड़िंग के अंदर use कीजिए बहुत इस वीडियो को इंटर रखते हैं नेक्स्ट व्राफ बॉड़ी में इंशाला आपसे में लगात होगी अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखिये अलहाफ़ज